एक बार लोहे की दुकान में अपने पिता के साथ काम कर रहे एक बालक ने अचानक ही अपने पिता से पूछा, पिताजी, इस दुनिया में मनुष्य की क्या कीमत होती है? पिताजी एक छोटे से बच्चे से ऐसा गंभीर सवाल सुनकर हैरान रह गए। फिर वे बोले, बेटे, इस मनुष्य की कीमत आंकना बहुत मुश्किल है, वो तो अनमोल है। बालक, क्या सभी उतने ही कीमती और महत्वपूर्ण हैं? पिताजी, हाँ बेटे। बालक के कुछ पल्ले नहीं पड़ा। उसने फिर सवाल किया, तो फिर क्या इस दुनिया में कोई गरीब तो कोई अमीर क्यों है? किसी की कम इज्जत तो किसी की ज़्यादा क्यों होती है? सवाल यह सवाल सुनकर पिताजी कुछ देर तक शांत रहे और फिर बालक से स्टोर रूम में पड़ा एक लोहे का रॉड लाने को कहा। रॉड लाते ही पिताजी ने पूछा, इसकी क्या कीमत होगी? बालक, लगभग तीन सौ रुपये। पिताजी, अगर मैं इसके बहुत से छोटे छोटे कील बना दूँ तो इसकी क्या कीमत हो जाएगी? बालक कुछ देर सोच कर बोला, तब तो ये और महँगा बिकेगा, लगभग एक हज़ार रुपये का। पिताजी, अगर मैं इस लोहे से घड़ी के बहुत सारे स्प्रिंग बना दूँ तो? बालक कुछ देर सोचता रहा और फिर एकदम से उत्साही उत्साहित होकर बोला, तब तो इसकी कीमत बहुत ज़्यादा हो जाएगी। पिताजी उसे समझाते हुए बोले, ठीक इसी तरह मनुष्य की कीमत इन इसमें नहीं है कि अभी वो क्या है, बल्कि इसमें है कि वो अपने आप को क्या बना सकता है। बालक अपने पिता की बात समझ चुका था। प्लीज़ अगर आपको ये कहानी थोड़ी भी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर।